दूबाई के मैदान पर खेले गए T20 वर्ल्ड कप के फाइनल में जैसे आस्ट्रेलिया ने न्यूजिलेंड को हरा कर पहली बार खिताब पर कबजा जमाया पूरे आस्ट्रेलिया टीम खुशी के मारे पागल हो गई और इसकदर जश्ट में डूब गई कि मैथ्यू वेट जैसे दिगज खिलाडी जूते में शराब डाल कर गटकने लगे 173 रनों के टार्गेट का पीछा कर रही आस्ट्रेलिया के बल्लेबाज ग्लेन मैक्सविल ने 19 वे ओवर की पांचवी गेन पर जैसे ही टिम साउथी को चौका जड़ा इसी के साथ पूरी आस्ट्रेलिया टीम जश्ट में डूब गई और ये जश्ट न इसकदर था कि देखकर आपको घिन आ जाए दर असल जैसे ही टीम ने T20 खिताब जीता, ड्रेसिंग रूम में खिलाडियों ने जश्ट मनाना शुरू कर दिया इसी जश्ट के दौरान मैथ्यू वेड ने अपने पैर से जूता उतारा और उसी जूते में शराब डाल कर पीने लगे मैथ्यू वेड का ये अजीबो गरीब जश्ट देखकर उनके साथी खिलाडी मार्क स्टोइनिस ने भी वही काम किया उन्होंने भी मैथ्यू वेड से जूता लेकर उसमें शराब डाली और गटा गट पी गए इस जश्ट की एक वीडियो आईसीसी ने अपने ट्विटर हैंडल पर डाली है जिससे आप भी देख सकते हैं मैथ्यू वेड और स्टोइनिस के इस अजीबो गरीब जश्ट पर सोशल मीडिया पर भी तरह तरह की रियाक्शन्स देखने को मिले एक ट्विटर यूजर ने हसन अली की तस्वीर पोस्ट करते हुए लिखा भाई आप जूते में दारू डाल कर क्यूं पी रहे हो आपके पास ग्लास नहीं है क्या एक और ट्विटर यूजर ने लिखा गंदे जूते से शराब पी कर ऐसा जश्ट मनाना पहली बार देखा ये अनहाईजिनिक है रुखसाना इकबाल नाम की यूजर ने लिखा नॉंसेंस लोग जीत का जश्ट मनाने का इससे बुरा तरीका और क्या हो सकता है एक ट्विटर यूजर ने लिखा ये सबसे खराब जश्ट था वर्ल्ड कब जीतना तो ठीक है मगर इस तरह का जश्ट यक अशोग रोवर नाम की यूजर ने औस्ट्रेलियाई खिलाडियों को जूते में शराब पीता हुआ देखकर पूछा चरण धोकर पी रहे है क्या शुबम नाम की यूजर ने लिखा ये क्या है? ये कैसा सेलिब्रेशन है भाई? जिसने भी ऑस्ट्रेलियाई खिलाडियों को जूते में शराब डाल कर पीता हुआ देखा सभी ने हैरानी जताई और यहीं पूछा कि ये कैसा जशन है भाई? क्योंकि जिस जूते को हम घर से बाहर उतारते हैं उस बद्बुदार जूते में शराब डाल कर पीने के बारे में सोच कर ही घिनोना लग रहा है आस्ट्रेलिया के लाडियों ने तो उसमें शराब डाल कर पी कर भी दिखा दिया मेरहाल मैथ्यू वेड और मार्क स्टॉइनिस के इस तरह के सेलिब्रेशन पर आपका क्या कहना है? अपनी राए हमें कमेंट कर ज़रूर बतारे यदो दिया